हेलो दोस्तों, नमस्कार। Pharma Ease चैनल में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Remdesivir के साथ कंबाइन किया जा रहा है एक और मेडिसिन को, उसके बारे में बात करेंगे। Remdesivir एक एंटी Corona मेडिसिन है, उसके साथ एक और मेडिसिन को कंबाइन करके और बेहतर बनाया जा रहा है, तो उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ Corona Vaccine से रिलेटेड एक फैक्ट बताने वाली हूँ और साथ ही साथ Corona के अगेंस्ट भी एक और चीज़ आप लोगों को मैं जानकारी दूंगी, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। अगर दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो यूज़फुल लगेगा तो ज़रूर अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे Remdesivir के बारे में। दोस्तों Remdesivir जो है ये एक एंटी Corona मेडिसिन है। मैंने और भी ऐसे Corona के अगेंस्ट मेडिसिन के बारे में आप लोगों को बताया है, वीडियो मैंने बहुत पहले ही पोस्ट किया था। सो एनीवेज Remdesivir उनमें से एक एंटी Corona मेडिसिन है, एंटीवायरल मेडिसिन है, ये एंटीवायरल टाइप का मेडिसिन है। सो, ये क्या करता है, जो भी Covid-19 इन्फेक्टेड पेशेंट्स होते हैं, हॉस्पिटलाइज पेशेंट्स, उनमें रिकवरी रेट आपका स्पीड कर देता है, मतलब वो जल्दी आपके रिकवर हो सकते हैं। किसी और मेडिसिन के साथ अगर आप करोगे, उसके जगह अगर Remdesivir को आप देते हो एज एंटीवायरल मेडिसिन, तो ये आपका जल्दी रिकवर कर सकते हैं जो भी इन्फेक्शन होता है उससे। और साथ ही साथ इसके साथ जो कंबाइन किया जाने वाला है वो है BETA-interferon को। BETA-interferon भी एक एंटीवायरल मेडिसिन है जो वायरस को तो मारता ही है, साथ ही साथ एंटी इन्फ्लामेटरी एक्शन भी इसमें होता है। वीक है, थोड़ा है, लेकिन ये इन्फ्लामेशन भी कम करती है, यानी सूजन वगैरह को कम करता है। तो इसको कंबाइन करने से होप सो कि ये ज़्यादा इफेक्टिव भी होंगे और साथ ही साथ ये रिकवरी को भी स्पीड करेंगे, जल्दी ठीक कर देंगे किसी भी पेशेंट को। तो चलिए आगे बात करते हैं कैसे क्या-क्या इस पर टेस्ट हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका इंग्लैंड से शुरू होता है। इंग्लैंड में आपका ट्रायल किया गया, BETA-interferon को आपका टेस्ट किया गया है अगेंस्ट प्लेसिबो। प्लेसिबो क्या होता है मैं झट से आप लोगों को बता देती हूँ, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। प्लेसिबो क्या होता है, नकली मेडिसिन जो दिखता बिल्कुल ओरिजिनल मेडिसिन की तरह ही है, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट, वैसा ही आपका टेक्सचर, सारा चीज़, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ जो है, फिजिकल अपीयरेंस, टेस्ट एटसेट्रा, वो बिल्कुल एक ओरिजिनल मेडिसिन की तरह ही होता है। बट इनमें वो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट नहीं होता है, मतलब ये नकली होता है, इसमें ओरिजिनल मेडिसिन नहीं रहता है, जस्ट ये मेडिसिन की तरह दिखता है। सैंपल तो नहीं कहेंगे इसे, ये नकली मेडिसिन होता है। इसका दो रोल होता है, प्लेसिबो का दो इम्पोर्टेंस होता है। पहला होता है अगर हमें टेस्ट करना है किसी ड्रग को कि ड्रग एक्चुअल में आपके बीमारी को ठीक कर सकता है या सिर्फ दवाई की वजह से हमें साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है कि भ्रम होता है कि हाँ मैंने दवाई खाया और हम ठीक हो गए। तो ये आपका जो है इस वजह से आपका यूज़ किया जाता है टेस्टिंग करने के लिए कि ड्रग एक्चुअल में सक्षम हो रहा है कि नहीं। प्लेसिबो से ज़्यादा बेहतर रिजल्ट, नकली दवाई से ज़्यादा बेहतर रिजल्ट दिया, it means वो सही में आपका असर करता है। अगर नकली दवाई जैसा ही रिजल्ट दिया, इट का इसका मतलब आपका दवाई से बीमारी ठीक नहीं हुआ, आपका बीमारी ठीक हुआ है आपके भ्रम से कि आपने दवाई लिया। और साथ ही साथ इसी बात का आपका, इसी बात से आपका दूसरा यूज़ भी होता है, वो होता है पेशेंट्स में, वैसे पेशेंट्स जिन्हें आदत होती है दवाइयाँ खाने की। कुछ ऐसे भी बीमारी होती है जैसे सर्दी वगैरह, नॉर्मल जनरल आपके जो कोल्ड वगैरह होते हैं वो आपका ओरिजिनली अपने आप भी ठीक हो सकता है, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल किसी को अगर आदत हो कि मुझे सर्दी हुआ है, मुझे दवाई खाना है, दवाई खाऊंगा तभी ठीक होंगे वरना नहीं ठीक होंगे, तो उस केस में आपको दिया जाता है प्लेसिबो। प्लेसिबो जो कि बिल्कुल मेडिसिन की तरह ही दिखता है, ओरिजिनल मेडिसिन की तरह ही फॉर्म होगा, लेकिन वो होता है नकली मेडिसिन जो सिर्फ आपके अंदर भ्रम पैदा करेगा कि आपने दवाई खाया, लेकिन एक्चुअल में आप दवाई नहीं खाते हो, ओरिजिनल दवाई नहीं खाते हो और आप ठीक हो जाते हो। ये इस वजह से किया जाता है जिन्हें दवाइयों का लत लग जाता है, नशा जिसे कहते हैं, जो बिना दवाई के नहीं रह सकते, उस केस में आपका यूज होता है। एनीवेज, यहाँ पे आपका टेस्टिंग का पर्पस है जो मैंने पहला पर्पस बताया, तो आपका उस कारण से पेशेंट्स 101 पेशेंट्स को लिया गया, कोविड इन्फेक्टेड पेशेंट्स को, और उन्हें प्लेसिबो भी दिया गया किसी किसी को, और किसी किसी को दिया गया BETA-Interferon, ये देखने के लिए कि BETA-Interferon एक्चुअल में प्लेसिबो से ज़्यादा बेटर रिजल्ट देता है कि नहीं। और इसे दिया गया नेबुलाइजर के फॉर्म में। अस्थमा जिन्हें होता है, आप लोग देखे होंगे अस्थमा में पंप टाइप का आपका जो है डोज दिया जाता है, ठीक है, पंप लेते हैं लोग एट अस्थमा में, तो वो होता है नेबुलाइजर। तो नेबुलाइजर के फॉर्म में ही आपका BETA-Interferon, नेबुलाइजर आपका डायरेक्ट रेस्पिरेटरी ट्रैक में किसी मेडिसिन को पहुंचाने में ज़्यादा बेहतर होते हैं। तो BETA-Interferon क्योंकि ये भी आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक को इन्फेक्ट करते हैं कोविड infection, तो इस वजह से BETA-Interferon और साथ ही साथ प्लेसिबो दोनों को ही जिन भी पेशेंट्स में प्लेसिबो या BETA-Interferon दिया गया नेबुलाइजर के फॉर्म में दिया गया, और रिजल्ट ये पाया गया कि जो ड्रग लिए वो पेशेंट्स जल्दी रिकवर हुए आपके प्लेसिबो के कंपैरिजन में, यानी कि दवाई एक्चुअल में काम करता है। ये पहला रिजल्ट पाया गया BETA-Interferon का। दूसरा आपका जो टेस्ट होता है वो होता है हांगकांग में। हांगकांग में होता है जहाँ पर BETA-Interferon के साथ दो एंटीवायरल मेडिसिन को कंबाइन किया गया। दो जो दूसरे एंटीवायरल मेडिसिन है उसका हम बात नहीं करेंगे, बात करेंगे BETA-Interferon, because BETA-Interferon को ही आपका Remdesivir के साथ कंबाइन किया जा रहा है। तो आपका पाया गया कि इसे भी जब आपका प्लेसिबो के साथ कंपेयर करके पेशेंट्स को दिया गया, 127 पेशेंट जिनमें से किसी किसी को प्लेसिबो दिया गया, किसी किसी को BETA-Interferon विथ आपके दो और एंटीवायरल मेडिसिन के कॉम्बिनेशन में दिया गया, तो ये पाया गया कि जो ड्रग का मॉकटेल था, यानी ड्रग का जो कॉम्बिनेशन था वो ज़्यादा सुपीरियर था प्लेसिबो के कंपैरिजन में रिकवरी को जल्दी करने में, जल्दी रिकवर करने में। तो उसके बाद दोस्तों आगे हम बात करेंगे अब यूएस ट्रायल। यूएस अपना ट्रायल शुरू करता है Remdesivir के साथ। उनका ट्रायल, उनका टारगेट मेडिसिन Remdesivir मेडिसिन था, जिसका उन्होंने ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को स्टार्ट किया आपका टेस्टिंग, और 19 अप्रैल को उनका जो है टेस्टिंग कंप्लीट होता है और रिजल्ट आता है 27 अप्रैल को, जिसमें उन लोगों ने थाउजेंड, इन लोगों ने जो भी टेस्ट किए हैं सारे लार्ज नंबर्स में किए हैं Remdesivir का। तो पहला जो फेज़ वन करते हैं Remdesivir, वहाँ पे भी उन लोग थाउजेंड पेशेंट्स लेते हैं, जहाँ पे उन लोग Remdesivir को सिर्फ लेते हैं, Remdesivir को प्लेसिबो के अगेंस्ट कंपेयर करके देखते हैं और रिजल्ट यही पाते हैं कि Remdesivir आपका जल्दी रिकवर कर देता है, कोविड infection को जल्दी रिकवर कर देता है, जो भी हॉस्पिटलाइज सीवियर पेशेंट्स हैं उनमें।
देन आपका जो है फेज़ टू, फेज़ टू का आपका स्टार्ट होता है। फेज़ टू में जो है वो लोग लेते हैं Remdesivir को, एट मई को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर भी इन लोगों ने थाउजेंड पेशेंट्स को लिया। यहाँ पे इन लोगों ने कॉम्बिनेशन में लिया Remdesivir के साथ बैरिसिटिनिब। बैरिसिटिनिब आपका क्या है, एक एंटी आर्थरिटिक मेडिसिन है। आर्थरिटिस क्या होता है, गांठ का बीमारी, जो जॉइंट पेन होता है, ठीक है, जॉइंट्स में आपका डिजीज होता है आर्थरिटिस, उसके अगेंस्ट आपका मेडिसिन है बैरिसिटिनिब, जो आपके सूजन, बैरिसिटिनिब आपका क्या करता है, सूजन, इन्फ्लामेशन, सूजन को ठीक करने में आपका काम आता है बैरिसिटिनिब एंटी आर्थरिटिस के अगेंस्ट। ओके, सो एनीवेज इसे Remdesivir के साथ कंबाइन किया गया, दिया गया दोनों को साथ में, और इसके अगेंस्ट टेस्ट किया गया Remdesivir एंड प्लेसिबो। मतलब कि एक जगह आपका Remdesivir के साथ नकली कॉम्बिनेशन, मतलब नकली बैरिसिटिनिब को जस्ट कंबाइन किया गया, जिससे लोगों को लगे, जिन्हें भी दिया जा रहा है उन्हें लगे कि हाँ मुझे दो दो दवाई मिला, Remdesivir भी मिला और बैरिसिटिनिब, पर उन्हें दो दवाई नहीं दिया गया, एक दिया गया नकली और एक ओरिजिनली Remdesivir था, मतलब दोनों को कंबाइन करके दिया गया Remdesivir और एक नकली दवाई। और किसी किसी पेशेंट्स को ओरिजिनली Remdesivir और बैरिसिटिनिब दोनों साथ में दिया गया। थाउजेंड पेशेंट्स में कुछ कुछ को कॉम्बिनेशन, कुछ कुछ को नकली कॉम्बिनेशन। एनीवेज, तो रिजल्ट आपका अब तक टेस्टिंग में है, इवैल्यूट हो रहा है, लेकिन जितना भी नतीजा देखने को मिला, अभी आपका इवोल्यूशन कंप्लीट नहीं हुआ है, बट जितना भी नतीजा देखने को मिला उसमें हाँ ये हेल्पफुल तो पाया गया, बट उतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं पाया गया। मतलब Remdesivir अकेला भी उतना ही रिजल्ट देने देखने को मिला जितना आपका दोनों का कॉम्बिनेशन। मतलब जिन पेशेंट्स को नकली कॉम्बिनेशन मेडिसिन का Remdesivir के साथ दिया गया उनका भी लगभग वैसा ही रिपोर्ट था, और Remdesivir एंड बैरिसिटिनिब जिन्हें दिया गया उनका भी लगभग वैसा ही था, थोड़ा बहुत ज़्यादा बेटर था। बट कॉम्बिनेशन हम क्यों करते हैं, ताकि उससे हमें ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिले। तो जहाँ आपका बहुत अच्छा बेहतर रिजल्ट ना मिले उसे कंबाइन करने का क्या फ़ायदा। तो एनीवेज इसके साथ आपका जो है शुरू होता है फेज़ थ्री ट्रायल का दौर। तो फेज़ थ्री आपका यूएस में इसी महीने आपका स्टार्ट हुआ, जिसमें इन लोगों ने कॉम्बिनेशन को बदल दिया। इन लोगों ने Remdesivir के साथ BETA-interferon को लिया, जिसका रिजल्ट आप लोगों ने देखा कि दो ट्रायल्स इसके हुए हैं इंग्लैंड में भी और साथ ही साथ हांगकांग में भी, जहां उससे पाया गया है बेहतर Covid-19 के अगेंस्ट। इसी वजह से Remdesivir के साथ BETA-interferon का इन लोगों ने कंटिन्यू किया, उसको अभी तक अभी पॉज में रखा है, उसका रिजल्ट अभी नहीं आया है पूरी तरह से, जो फेज़ टू में आपका कॉम्बिनेशन लिया गया था। सो उसका अगर आगे कुछ पाया गया तो उस पर टेस्ट होगा, बट फिलहाल उन लोगों ने फेज़ थ्री स्टार्ट किया है Remdesivir और BETA-interferon के साथ। सो, आपका Remdesivir, ऐसे मैं बता दूं, Remdesivir जो अभी एक्सपेरिमेंट में है, इसे पूरी तरह से अप्रूवल नहीं मिला है, क्योंकि इसका अभी भी ट्रायल, मैं अभी बता रही हूँ ना आप लोगों को, phase one, phase two, then phase three आपका चल रहा है, तो इसे अभी ट्रायल में रखा गया। इसे इमरजेंसी केसेस में ही Remdesivir को दिया जाता है, जो काफ़ी सीवियर हो उनमें टेस्टिंग के लिए दिया जाता है, एक्सपेरिमेंटल ड्रग है, इनका एक्सपेरिमेंट्स अभी चल रहा है। ओके, तो Remdesivir का फेज़ थ्री में आपका कंबाइन किया जा रहा है BETA-interferon के साथ।
और इसे टेस्ट किया जा रहा है अगेंस्ट Remdesivir एंड प्लेसिबो। मतलब एक जगह आपका Remdesivir के साथ आपका नकली मेडिसिन दिया जाएगा और एक जगह आपका Remdesivir के साथ ओरिजिनल BETA-Interferon को दिया जाएगा, जो टेस्ट आपका university of California San Francisco में चल रहा है। इन लोगों का टारगेट फेज थ्री में भी हज़ार पेशेंट्स के साथ है, बट अब तक नाइन पेशेंट को ही एनरोल किया गया, मतलब नाइन पेशेंट्स में ही अभी तक दिया गया, किसी किसी को Remdesivir एंड प्लेसिबो और किसी किसी को Remdesivir एंड BETA-Interferon. तो आप लोगों को अब मैं बताऊं, जो आपका BETA-Interferon है जो कि आपका ऑलरेडी मार्केट में है, ये आपका पाया जाता है स्क्लेरोसिस ठीक करने में। स्क्लेरोसिस आपका एक एंटी ये आपका ऑटो इम्यूनो डिजीज़ है, इम्यूनिटी डिसऑर्डर की वजह से आपका होता है, इम्यूनिटी में प्रॉब्लम्स की वजह से होता है आपका ये डिजीज़ स्क्लेरोसिस, जिसमें आपका क्या होता है, आपका स्किन कहीं कहीं पर टाइटनिंग यानी कि सेल्स टाइट हो जाते हैं, ठीक है, हार्डनिंग हो जाते हैं। तो इस तरह का कंडीशन होता है स्क्लेरोसिस में, जहाँ पर BETA-Interferon ऑलरेडी आपका यूज़ में है। साथ ही साथ लेबोरेटरी स्टडीज़ में पाया गया कि CORONA का जो न्यू वायरस आपका है, आप लोगों को पता है CORONA, ये जो आपका CORONA अभी जो है वो है सार्स कोव टू, यानी कि ये दूसरा वर्जन है। सार्स कोव आपका पहले भी आया था, तो CORONA का आपका दूसरा वर्जन्स भी है, तो और भी वर्जन्स पहले भी थे। तो एनीवेज आपका जो नया CORONA वायरस अभी जो इन्फेक्शन चल रहा है उसे भी ये जो है ईजिली आपका किल कर पा रहे हैं इन वायरस को, लेबोरेटरी स्टडीज़ में पाया जा रहा है। साथ ही साथ सार्स एंड मर्स ये भी आपके CORONA वायरस के ही वेराइटी है, उसे भी ये मार मारने में सक्षम है। सो आपका इंटरफेरन जो है उसे दिया जा रहा है इंजेक्शन फॉर्म में और Remdesivir को दिया जा रहा है आईवी इन्फ्यूज़न। इन्फ्यूज़न का अगर मैं बात करूँ, अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं बता दूँ, सलाइन आप लोगों ने देखा होगा, सलाइन आपके नर्व्स में धीरे धीरे चढ़ाया जाता है, दैट इज़ इन्फ्यूजन। और इंजेक्शन होता है जो एट ए टाइम वंस आपको इंसर्ट कर दिया जाता है, ठीक है, एक ही बार में दिया जाता है। That is the difference between injection and infusion. तो एनीवेज ये आपके जो है दोनों को साथ में मिलाकर, ये कॉम्बिनेशन जो है साथ में, क्योंकि अभी तो एक्सपेरिमेंट चल रहा है ना, तो इसका कॉम्बिनेशन फॉर्मुलेशन नहीं बना है। Remdesivir के साथ और मेडिसिन को एक साथ दिया जा रहा है, ठीक है, एक साथ दिया जा रहा है, लेकिन एक ही फॉर्मूला में मिलाकर नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। तो इस वजह से इंटरफेरन को इंजेक्शन और उसी के साथ Remdesivir को आईवी इन्फ्यूजन में दिया जा रहा है। तो चलिए अब आगे हम बात करेंगे, यहाँ इस पर हमारा चर्चा खत्म हुआ। तो होप सो कि आपका Remdesivir, इससे यही पाया जाता है कि अगर Remdesivir और इसका कॉम्बिनेशन आपका जो है सक्सेसफुल हो तो BETA-Interferon क्योंकि बेहतर था, तो Remdesivir की वजह से क्या होगा कि दोनों आपका ज़्यादा इफेक्टिव और ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा स्पीड में रिकवर कर पाएंगे। तो एनीवेज आपका जो है अब आज हम बात, नेक्स्ट जो हमारा आज का टॉपिक है वो है आपका ट्रायल इन्वेस्टिगेटर मॉडर्ना के जो हैं, मॉडर्ना आप लोगों ने हाल ही फिलहाल में इसका नाम सुना होगा, ये फेज़ थ्री अपना स्टार्ट किए हैं। एंटी Corona Vaccine जो इनका है उनका फेज़ थ्री स्टार्ट हो चुका है मॉडर्ना का। तो मॉडर्ना के जो ट्रायल इन्वेस्टिगेटर है उनका कहना है कि कोई भी Corona का वैक्सीन अगर सेफ़ है, सेफ़ सबसे बड़ा प्रायोरिटी है, सबसे पहला कोई भी चीज़ को होना चाहिए, कोई भी मेडिसिन को, तो वो होता है सेफ़ होना चाहिए। तो सेफ़ अगर है तो वो अगर फिफ्टी परसेंट भी इफेक्टिव है तो उसको हम सफिशिएंटली बेनिफिशियल मान सकते हैं, मतलब वो सफिशिएंट है इस पैंडमिक सिचुएशन में आपका वैक्सीनेशन लेने के लिए वो सफिशिएंट है। क्यों? क्योंकि मैं बता दूं, कोई भी एंटीवायरल वैक्सीन्स जो भी होते हैं वो आपका कोई भी दावा नहीं करता कि वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल है। कोई भी एंटीवायरल मेडिसिन नहीं होता। वायरस को मारना इतना आसान नहीं होता, वायरस जो है काफ़ी ज़्यादा म्यूटेशन करते हैं, ठीक है, उनमें स्ट्रेंथ्स में बदलाव आते रहता है, बट आपका जो है फिर भी वो सक्सेसफुल होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल फ्लू का जो वैक्सीन है, जो कि दुनिया भर में काफ़ी लोग आपके हर साल लेते हैं, वो खुद भी आपका forty to sixty percent effective है। मतलब क्या होता है, कोई भी वैक्सीन, स्पेशली आपका एंटीवायरल वैक्सीन की अगर मैं बात करूँ तो आप कोई भी हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल वाला वैक्सीन आप नहीं लेते हो। उससे क्या होता है, चांसेस आपके होते हैं कि आपको नहीं होगा, बट it means ये नहीं कि आपको गारंटी मिल जाता है कि आपको नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने पॉक्स का वैक्सीन लिया, ऑब्वियसली आपको नहीं होगा पॉक्स, बट रियरेस्ट में किसी किसी में हो भी जाता है, ठीक है। तो that is the thing आपका, तो कोई भी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है। सो, इसी वजह से इनका कहना है, मॉडर्ना के ट्रायल इन्वेस्टिगेटर का कहना है कि फिफ्टी परसेंट भी अगर इफेक्टिव है तो उसे हम यूज़ कर सकते हैं, because flu जो है आपका forty to sixty percent effective he just है। So doctor Carlos Del Rio जो इमोरी यूनिवर्सिटी के आपके प्रोफेसर है, उनका भी कहना है कि it is better, ये बेहतर है कि ज़ीरो से तो बेहतर ही है कि हमारे पास कम से कम अब Corona का वैक्सीन है। तो जो भी फिफ्टी परसेंट अगर इफेक्टिव रिजल्ट दे दे रहे हैं, ठीक है, फेज़ थ्री तक का अपना कंप्लीट कर दे रहे हैं फिफ्टी परसेंट रिजल्ट भी, तो उसे हम लॉन्च कर सकते हैं, उसे हम यूज़ कर सकते हैं आपका एज अ वैक्सीन। हंड्रेड परसेंट का वेट हम नहीं कर सकते because hundred percent is not possible antiviral vaccine के अगेंस्ट। तो उसके बाद आज का आखिरी जो हम जिस चीज़ के बारे में बात करने हैं वो बात करेंगे हम खुद Corona वायरस के बारे में। सो, आपका मलेशिया जो है, मलेशिया में पाया गया है एक नया strain D six one four G उसे नाम दिया गया, Corona का नया स्ट्रेन पाया गया है। सो, आप लोगों को बता दूं ये पहला कोई स्ट्रेन नहीं है, Corona का वेरियस स्ट्रेन्स आपके बहुत जगह रिसर्चेस में पाए गए जिनका अलग अलग तरह का इन्फेक्ट करने का तरीका है, अलग अलग तरीके से वो इन्फेक्ट करते हैं, सब में थोड़ा थोड़ा वेरिएशन होता है। जितने भी Corona वायरस के स्ट्रेन है सब में आपका वेरिएशन है। आप सुन ही रहे होंगे कि आए दिन उनमें बदलाव आ रहे हैं, तो जितने बदलाव आ रहे हैं it means वो अलग अलग स्ट्रेन्स बना रहे हैं। तो उसी तरह मलेशिया में एक स्ट्रेन पाया गया है हाल ही में, that is D six one four G. इसके साथ मैं एक और अच्छी बात आप लोगों को बताऊं कि रिसर्चर्स का कहना है, जितने भी रिसर्च स्पेशलिस्ट है, रिसर्च स्पेशलिस्ट का कहना है कि ये अच्छी बात है अगर वायरस म्यूटेट करते हैं, म्यूटेट करके दूसरे दूसरे स्ट्रेन्स बनाते हैं तो ये अच्छी बात है, क्योंकि more they mutate less fatal they become, यानी कि जितने जितना ज़्यादा वो म्यूटेट करेंगे उतना ही कम घातक वो बनेंगे, उतना ही कम जानलेवा। दोस्तों आप लोगों ने ये ध्यान दिया होगा जब कोरोना स्टार्ट हुआ था तब काफ़ी लोग मर रहे थे, जिन्हें भी हो रहा था काफ़ी सीरियस केसेस हो रहा था, ठीक है, बहुत ज़्यादा वो सीरियसली इन्फेक्ट हो रहे थे। पर अगर आप अभी आप देखोगे तो जिनमें भी हो रहा है उनमें खास आपका इफ़ेक्ट नहीं देखने को मिल रहा है। मर तो अभी भी लोग रहे हैं, लेकिन आपके अगर रिसेंट स्ट्रेन्स के वजह से अगर हो रहे हैं ना तो आप देखिएगा डेथ रेट कम हो चुका है। लोग इन्फेक्ट, भले बहुत लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं, लेकिन आपका उतना सीरियस अब नहीं रहा, मतलब अब ठीक होने के चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो यही कारण है कि जितना वो म्यूटेट करते जाएंगे, जितना उनमें मल्टीप्लिकेशन होते जाएगा, जितना वो स्ट्रेन आपका मतलब नए नए स्ट्रेन्स में कन्वर्ट होंगे, म्यूटेट होंगे, ठीक है, चेंज होंगे, उतना ही वो कम घातक बन जाएंगे, कम जानलेवा बन जाएंगे, मतलब उतना वो असरदार नहीं रहेंगे जितना कि वो स्टार्टिंग में थे। तो ये बहुत अच्छी बात है कि म्यूटेट कर रहे हैं धीरे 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 धीरे, इसी तरह वो म्यूटेट होते होते हो सकता है कि वो बिल्कुल ही हार्मलेस बन जाए, मतलब उसका कोई असर ना हो हमारे शरीर में। तो इसी के साथ हमारा वीडियो आज का ख़त्म होता है। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा वीडियो यूज़फुल लगा होगा तो ज़रूर से शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। एंड लास्ट मैं आप सबसे यही कहूँगी, stay home stay safe, because अब तक कोरोना का डर या कोरोना का जो खौफ है वो गया नहीं है, और ना ही ऐसा है कि स्ट्रेन बदल जाने से आपका जो खतरा है इन्फेक्ट होने का वो ख़त्म हो जाता है। तो इसी के साथ वीडियो को आज का ख़त्म करते हैं। Thank you.